Hello students, welcome to my channel mathematics studies. आज हम B A Bsc 6th semester की बुक है जो हमारे real and complex analysis, उसके चैप्टर नंबर 3 की एक्सरसाइज 3.2 का लेक्चर सेकंड देखेंगे हम। ओके, तो हमने लेक्चर 1 के अंदर कुछ क्वेश्चंस करे थे जो कि हमारी इस एक्सरसाइज में क्या है, हमें पता है इसमें एक्सरसाइज में हमें बस ट्रिपल इंटीग्रेशन करना है, वरना कंसेप्ट तो हमारा 3.1 वाला ही था इसके अंदर। ठीक है, अब हमने अभी तीसरे चैप्टर में जितना पढ़ लिया आप उतना पढ़ के आए होंगे तभी यहाँ तक आए हैं। तो अभी हमारे क्या है कि हमें जैसे हमने 3.1 के अंदर एक क्या किया था, सब्स्टिट्यूशन मेथड किया था, ठीक है, जहाँ पे हमारी सर्कल टाइप की इक्वेशन होती थी और वहाँ पे उसके अंदर हम आर कोस थीटा और आर साइन थीटा एक्स और वाई की जगह पुट कर देते थे। ठीक है, सिमिलर हमारा यहाँ पे भी जैसे ट्रिपल इंटीग्रल है तो यहाँ पे जो हमारे, अ, जो इक्वेशंस होंगी वो कैसी होंगी, स्फेरिकल होंगी या फिर सिलेंड्रिकल होंगी। तो हम उनको सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स के अंदर या फिर स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स के अंदर उनको चेंज कर देंगे। ठीक है, तो अभी हमारा क्या पढ़ेंगे हम, substitution method for triple integral. क्या पढ़ेंगे हम, सब्स्टिट्यूशन मेथड। ओके, तो सबसे पहले जैसे हम सब्स्टिट्यूट करते थे, फॉर एग्जांपल मेरे पास तीन फंक्शन, मान लो मेरे पास एक्स वाई जेड है, ठीक है, ये फंक्शन है हमारे यू वी डब्ल्यू के, ठीक है, ये भी मेरा यू वी डब्ल्यू का फंक्शन है, ये भी मेरा यू, यू वी डब्ल्यू का फंक्शन है। तो मुझे अगर D x D Y D Z को डी यू डी वी और डी डब्ल्यू में चेंज करना है तो हम जैसे सेकंड एक्सरसाइज फर्स्ट एक्सरसाइज में करते थे वैसे ही यहाँ पे भी करेंगे। क्या करेंगे, जैकोबियन से कर देंगे उसकी प्रोडक्ट। ठीक है, अगर मुझे एक्स वाई जेड की टर्म को यू वी डब्ल्यू इस तरीके से कन्वर्ट करना है तो हम क्या करेंगे, जैकोबियन के मोड की इसके साथ प्रोडक्ट कर देंगे। और जो ये जैकोबियन है वो क्या होगा, जैसे एक्स यू वी डब्ल्यू का फंक्शन है ना, तो curl X Y Z upon curl U V W type से हमारा होगा। तो जो हमारा जैकोबियन होगा वो किसके इक्वल होगा, curl x upon curl U, curl x upon curl V, curl x upon curl W, curl Y upon curl U, curl Y upon curl V, curl Y upon curl W, then curl Z upon curl U, curl Z upon curl V, curl Z upon curl W. तो इस तरीके से जो हमारे हैं जैकोबियन इस तरीके से हमारे होंगे कि अगर हम X Y Y, X Y Z वाली टर्म है उनको यू वी डब्ल्यू में चेंज करना तो उसके जैकोबियन के मोड से कर देंगे प्रोडक्ट। ठीक है, तो अब हमारी बारी आती है कि अगर हमें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स हैं जो हमारे, जो हमारे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट हैं जो कि क्या होते हैं एक्स वाई जेड, उनको कन्वर्ट करना है, उनको चेंज करना है सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में, तो हम किस तरीके से करेंगे। जो हमारे सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स होते हैं ना, जैसे ये तो कोऑर्डिनेट क्या है एक्स वाई जेड, और सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट क्या होंगे हमारे आर थीटा और जेड, ठीक है। जो एक्स है वो मेरा फंक्शन है आर थीटा जेड का, जो मेरा वाई फंक्शन है वो भी आर थीटा जेड का है, जो मेरा जेड फंक्शन है वो भी आर थीटा जेड का है। इस तरीके से हम इनको बोल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जैसे जो मैं एक्स की वैल्यू लिखूंगी उसके अंदर हमारा जेड या फिर इंक्लूड ही होगा, लेकिन वहाँ पे हम ये ज़रूर बोल सकते हैं कि वहाँ पे ना जेड की पावर ज़ीरो है, ठीक है। अगर मुझे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट को सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट में चेंज करना है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है हमारे एक्स वाई जेड और सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट है आर थीटा और जेड, तो हम उनको किस तरीके से करेंगे, हम ऐसे करेंगे, एक्स की वैल्यू को हम पुट करेंगे आर कोस थीटा, वाई की वैल्यू को हम पुट करेंगे आर साइन थीटा और जेड हमारा जेड ही रहेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे एक्स सिर्फ और सिर्फ पावर थीटा का फंक्शन है, यहाँ पे जेड की वैल्यू की पावर ज़ीरो टाइप से है, ठीक है। मतलब डिपेंड तो ये आर थीटा और जेड तीनों पे ही कर रहा है, लेकिन यहाँ पे जेड की पावर ज़ीरो है, ठीक है। तो हमें ये, ये बात हमने पहले वेक्टर कैलकुलस के अंदर भी पढ़ रखी है कि अगर हमें इसको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट को सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट में चेंज करना था, एक्स की जगह आर कोस थीटा, वाई की जगह आर साइन थीटा और जेड की जगह हम जेड रखते हैं, ठीक है। तो अगर मेरा क-, जैसे ये कोऑर्डिनेट्स हों तो मैं D X D Y Z को किस तरीके से लिखूंगी, मोड ऑफ जैकोबियन हमारा यहाँ पे क्या है D R D, D theta और हमारा क्या है यहाँ पे डी जेड, इस तरीके से है। तो हम अब क्या निकालेंगे, जैकोबियन की वैल्यू निकालेंगे। जैकोबियन की वैल्यू किस तरीके से होगी हमारी, जैकोबियन हमारा यही होगा curl x upon curl R, curl x upon curl theta, curl x upon curl Z, curl y upon curl R, curl y upon curl theta, curl y upon curl Z, curl Z upon curl R, curl Z upon curl theta, curl Z upon curl Z, ठीक है। इस तरीके से होगा। अब एक्स का आर के रिस्पेक्ट में करेंगे तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, कोस थीटा बच जाएगा। एक्स का थीटा के रिस्पेक्ट में करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, minus of R sine theta, और जेड तो इसमें है नहीं तो ज़ीरो। उसके बाद वाई का आर के रिस्पेक्ट में करेंगे तो साइन थीटा आ जाएगा, वाई का हमारा थीटा के रिस्पेक्ट में करेंगे तो आर कोस थीटा हो जाएगा, और यहाँ पे भी ज़ीरो, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो, ये वन। इसको जब हम ओपन करेंगे तो वो हमारे किस तरीके से होगा, थर्ड रो के अलोंग अगर हम इसको ओपन कर दें तो ये इस तरीके से हो जाएगा, वन, वन इंटू इन दोनों की प्रोडक्ट माइनस इन दोनों की प्रोडक्ट, तो ये क्या हो जाएगा आर कोस स्क्वायर थीटा और minus minus plus R sine square theta, that is R, क्योंकि cos square theta plus sine square theta one हो जाएगा तो ये आर हो गया। तो यहाँ पे हमारी जो जैकोबियन है उसकी वैल्यू क्या आ गई आर। इसका मतलब जब हम सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट में चेंज करेंगे तो D X D Y D Z की जगह हम लिख देंगे R D R D theta D Z, ठीक है, इस तरीके से। जब हमारा क्वेश्चन आएगा ना जैसे सिलेंड्रिकल वाले कोऑर्डिनेट्स की फॉर्म में, हमें कैसे पता चलेगा, तो हमें है ना उस क्वेश्चन में पर्टिकुलरली एक इक्वेशन तो हमें दी मिलेगी जैसे सर्कल टाइप की x square plus y square less than equal to A square type की, और एक हमें मिलेगी जेड की लिमिट, ठीक है। ये हमारी जेड एक तरीके से क्या है, सिलेंडर के अंदर हाइट का काम करी और ये वो सर्कल होते हैं ऊपर नीचे वाले, ठीक है। तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। तो जेड की वैल्यू है ना उसमें लिमिट अलग से क्वेश्चन में मिलेगी, और एक हमें मिलेगी सर्कल टाइप की इक्वेशन तो हमें समझ जाना है कि यहाँ पे हमें सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स वगैरह वाला यूज़ करना है। ठीक है? अब बात आई कि ये आर आर वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेंगे इससे, जैसे इसके अंदर r less than equal to a होगा। ठीक है? क्वेश्चन में भी मैं आपको अच्छे से बताऊँगी कैसे होगा। और क्योंकि एक पूरा सर्कल बनेगा तो थीटा ज़ीरो से टू पाई होगा। अगर इन्होंने कुछ स्पेशल बोल दिया कि पॉजिटिव क्वाड्रेंट है या फिर कुछ और है, अगर पॉजिटिव क्वाड्रेंट तो हम ज़ीरो से पाई बाई टू भी ले सकते हैं। अदरवाइज़ जैसे पूरा सर्कल बोल देंगे तो ज़ीरो से टू पाई ले लेंगे हम। इस तरीके से हमें करना है। मतलब कंसेप्ट अभी तक ये है कि सिलेंड्रिकल के लिए एक्स को आर कोस थीटा और वाई को आर साइन थीटा और जेड को जेड रखना है और d x d y d z हमारा क्या हो जाएगा? R d r d theta d z. Okay, अब बात आएगी अगर हमें स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में चेंज करना हो। देखो, अगर मेरे पास जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है एक्स वाई जेड, उसको मुझे स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में चेंज करना है। स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स, ठीक है, अगर मुझे स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स के अंदर चेंज करना है तो हम वहाँ पे एक्स वाई जेड की वैल्यू क्या पुट करेंगे। अब यही बात आई है, ये भी हमने वेक्टर कैलकुलस की बुक में पढ़ा था कि हम अगर हमें स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में चेंज करना है तो एक्स को हम क्या पुट करेंगे, r sine theta cos phi, r sine theta cos phi, इसको हम पुट करेंगे r sine theta sine phi और जेड को हम पुट करेंगे आर कोस थीटा। ठीक है, तो ये होते हैं हमारे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट जिनको हम स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। ठीक है, सिमिलर तरीके से हम क्या निकालेंगे इसमें भी, फिर हमें एक जगह d x d y d z चाहिएगा जो कि क्या होगा, Jacobian of d r d theta d phi, इस तरीके से होगा क्योंकि इसके जो स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स होते हैं वो आर थीटा और फाई होते हैं और Cartesian coordinate x y z, तो इनको हमें आर थीटा फाई में कन्वर्ट करना होता है। तो इस तरीके से हम करेंगे। अब आई बारी जैकोबियन की। जैकोबियन हम किस तरीके से निकालेंगे, जैकोबियन हम ऐसे निकालेंगे, curl x upon curl r, curl x upon curl theta, curl x upon curl phi, curl x upon sorry curl y upon curl r, curl y upon curl theta, curl y upon curl phi, curl z upon curl r, curl z upon curl theta, curl z upon curl phi. ठीक है, ये होगा। अब एक्स का आर के रिस्पेक्ट में करेंगे तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, साइन थीटा कोस फाई। अगर हम थीटा के रिस्पेक्ट में करेंगे तो साइन थीटा का कोस थीटा हो जाएगा और कोस फाई हो जाएगा। अगर हम फाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो sine minus of sine phi, तो r sine theta minus of r sine theta sine phi. अगर हम वाई का आर के रिस्पेक्ट में करेंगे तो साइन थीटा साइन फाई। अगर हम वाई का थीटा के रिस्पेक्ट में करेंगे तो r cos theta sine phi. अगर हम वाई का फाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो साइन फाई क्या जाएगा, कोस फाई, तो r sine theta cos phi. ठीक है, अगर जेड का आर के रिस्पेक्ट में करेंगे तो कोस थीटा, अगर जेड का थीटा के रिस्पेक्ट में करेंगे तो minus of r sine theta, phi के रिस्पेक्ट में क्योंकि है नहीं तो ज़ीरो। अब हम क्या कर देंगे, इसको सिंपल सॉल्व कर देंगे।
सिर्फ इसको हम थर्ड रो के अलोंग क्या कर देंगे, एक्सपेंड कर देंगे। वो हम किस तरीके से कर सकते हैं, उससे पहले अगर कुछ कॉमन आता हो तो हम कॉमन निकाल लेंगे, जिससे जो हमारा क्वेश्चन है ना वो ईजी बन जाएगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इस रो में से भी आ, हमारा इस रो के अंदर से आर कॉमन आ रहा है और इसमें से भी आर कॉमन आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, आर को कॉमन ले लेंगे। तो बाहर एक तरीके से हमारा क्या कॉमन आ जाएगा, आर स्क्वायर. इस रो के अंदर से एक हमारा साइन थीटा, सॉरी इस कॉलम के अंदर से हमारा एक साइन थीटा भी कॉमन आ रहा है, तो हम वो भी ले लेंगे। तो बाहर इस एक तो इस कॉलम का आर और इस कॉलम के आर और साइन थीटा आ गया कॉमन, तो आर स्क्वायर साइन थीटा आ गया बाहर। तो ये क्या बन गया हमारा sine theta cos phi, cos theta cos phi minus of sine phi. ये क्या हो गया, sine theta sine phi cos theta sine phi cos theta sine theta cos phi zero. अब हमें नॉर्मल इसको एक्सपेंड कर देना, एक्सपेंड कर देंगे तो हमारा आंसर निकल जाएगा। ओके, हम किस तरीके से करेंगे इसकी वैल्यू का एक्सपेंड, थर्ड रो के अलोंग कर रहे हैं तो इस तरीके से पहले कोस थीटा इंटू क्या करेंगे, इनकी प्रोडक्ट कर देंगे, तो क्या हो जाएगा हमारा कोस थीटा और cos square phi minus minus plus cos theta sine square phi, ये प्लस फिर माइनस फिर प्लस, तो माइनस ऑफ साइन थीटा हो जाएगा। इनकी प्रोडक्ट करेंगे इन दोनों की तो क्या हो जाएगा, sine of cos square phi sine theta cos square phi minus इनकी प्रोडक्ट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, sine theta sine square phi. लेकिन यहाँ पे भी माइनस था और एक माइनस ऑलरेडी है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा हमारा प्लस, इस तरीके से हो गया। अब ये आर स्क्वायर साइन थीटा बाहर था, इसके अंदर से कोस थीटा कॉमन आ रहा है तो हमने ले लिया कोस स्क्वायर थीटा हो गया यहाँ पे, फिर क्या बच गया अंदर sine square phi plus sorry cos square phi plus sine square phi one. Similar यहाँ से साइन थीटा कॉमन आ रही थी, क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा और ये cos square phi plus sine square phi one. ठीक है, ये फिर वन इंटू है ये तो फिर cos square theta plus sine square theta ये भी वन, तो क्या बच गया आर स्क्वायर साइन थीटा. तो अगर हमारा जैकोबियन हमें स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में चेंज करना है तो d x d y d z की जगह हम क्या पुट कर देंगे, r square sine theta d r d theta d phi. ये तो कंफर्म है कि ये तो हम निकाल के नहीं दिखाएंगे, ये मैंने आपको बता दी कि किस तरीके से हमारा ये आया है, लेकिन आप ये वैल्यू लर्न कर लेंगे कि जब क्वेश्चन आएगा तो आपको और भी काफ़ी चीज़ें होंगी, लिमिट्स वगैरह जो सोल्व करनी है, तो आप इसके लिए तो नहीं लगे रहेंगे। तो आपको ये वैल्यू लर्न करनी है कि d x d y d z किसके इक्वल होगा, r square sine theta d r d theta d phi. और अगर आपको लगता है कि आपके पास एग्जाम में टाइम है तो आप ये कर भी सकते हैं। ओके, उसके बाद है हमारा कि क्वेश्चन में अगर हमें किस तरीके से दिया होगा इसके अंदर, तो हम लिमिट्स क्या लेंगे। ठीक है, अगर जैसे मेरे पास है इस तरीके की इक्वेशन की x square plus y square plus z square equal to a square less than equal to a square, इस तरीके की इक्वेशन है, तो जो हमारी लिमिट होगी ना, limit r थीटा और फाई की, वो उसके अंदर ये आपको वैल्यू लर्न होनी चाहिए। ये आपके रिजल्ट्स हैं। देखो आर तो मुझे पता है क्योंकि आर हमारी होती है रेडियस जो कि पॉजिटिव होती है, ज़ीरो से तो बड़ी होगी, और ए स्क्वायर तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा फिर ये, जैसे हम वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे x square plus y square plus z square, यहाँ पे एक्स वाई जेड की जगह ये वैल्यू पुट करेंगे और इनको ऐड करेंगे तो आर स्क्वायर बनता है बनता है तो r square less than equal to a square होगा तो r less than equal to a हो जाएगा, तो ज़ीरो से ए के बीच की वैल्यू आ जाएगी ये, ठीक है। जो थीटा होता है इसके अंदर ये आपको ध्यान रखना है कि थीटा की वैल्यू हम लेंगे ज़ीरो से पाई और फाई की वैल्यू लेंगे ज़ीरो से टू पाई। ये आपकी बुक के अंदर नोट या फिर रिमार्क के अंदर भी दिया मिलेगा, ओके, कि एक्स मतलब इस तरीके की इक्वेशन तो हम आर की वैल्यू वहाँ पे थीटा की वैल्यू और फाई की वैल्यू यही लेंगे, जो कि काफ़ी सारे आपके एक्सरसाइज के क्वेश्चन जिसमें हमें इस तरीके से करना है, ठीक है। उसके बाद है फिर ये बोलेंगे कि पॉजिटिव ऑक्टेंट, कि ये मतलब इन्होंने थीटा और एक तरीके से फाई चेंज करके बता दिया ना, पॉजिटिव ऑक्टेंट। पॉजिटिव ऑक्टेंट मतलब उसका एट्थ हिस्सा, ये लगा लो आप, पॉजिटिव टर्म है, तो वहाँ पे जब हम एंगल पॉजिटिव टर्म किसमें होती है, ज़ीरो से पाई बाई टू के अंदर, तो वहाँ पे थीटा और फाई दोनों ही हम क्या ले लेंगे, ज़ीरो से पाई बाई टू, ठीक है। इक्वेशन तो वहाँ पे भी इसी तरीके की रहेगी, x square plus y square plus z square, लेकिन हम क्या करेंगे वहाँ पे, वहाँ पे हम ये करेंगे कि जो हमारे थीटा और फाई है ना, आर की वैल्यू तो हमारी यही रहेगी ज़ीरो से, लेकिन जो थीटा और फाई है वो ज़ीरो से पाई बाई टू और फाई भी हमारा ज़ीरो से पाई बाई टू इस तरीके से हो जाएगा, ओके। तो ये हो जाएंगे हमारे इस तरीके से क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद है हमारे एग्जाम्पल, देखो फर्स्ट है हमारा ये, इसके बाद ये मैंने आपको सारा पढ़ा दिया, ये आप अच्छे से पढ़ लेना, और ये, ये रिमार्क अभी जो मैंने आपको बताया ये दोनों लिख रखे हैं, ये भी अच्छे से कर लेना, ठीक है। तो देखो क्या है, इवेल्युएट करनी है हमें value z into x square plus y square d x d y d z, जहाँ पे जो हमें रीज़न है ना वो दे रखा है एक्स वाई जेड के टर्म में रीज़न दे रखा है, जेड की वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में, x square plus y square less than equal to four है। देखो मैंने आपको बताया था सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में हमें इस तरीके से गिवन मिलेगी, एक तो जेड की वैल्यू होगी और एक सर्कल टाइप की इक्वेशन होगी। जब इस तरीके के होना तो हमें समझ जाना है कि ये कौन से वाला क्वेश्चन है, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स वाला क्वेश्चन है, तो उसको हम क्या करेंगे, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में चेंज कर देंगे। सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में हम क्या करें, एक्स की जगह आर कोस थीटा पुट कर दे और वाई की जगह आर साइन थीटा और जेड की जगह जेड। तो changing to cylindrical coordinates we have this, ठीक है। अब हमें इस इस तरीके के टर्म को भी तो पता लगाना है और फिर हमें ये भी देखना है कि लिमिट किस तरीके की होगी। तो इस वजह से हमने x square plus y square की वैल्यू यहाँ पे निकाल ली। तो x square plus y square equal to हमारा किसके इक्वल होगा, अगर हम इन दोनों को ऐड कर देंगे तो r square cos square theta plus r square sine square theta क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर इंटू वन, तो दैट इज़ आर स्क्वायर. और x square plus y square की जो वैल्यू हमें क्या दे रखी है, less than equal to four, तो मतलब r square less than equal to four, but जो रेडियस है वो तो हमारी क्या होती है, आर तो हमारी रेडियस है जो कि क्या होती है पॉजिटिव, तो आर हमारा less than equal to two और greater than equal to zero रहेगा इस तरीके से हमारा, क्योंकि आर जो रेडियस है वो हमारी पॉजिटिव होती है, ठीक है। और जो थीटा है क्योंकि पूरे सर्कल की बात है तो ज़ीरो से टू पाई होगी, और जेड की लिमिट उन्होंने खुद से दे रखी है माइनस वन से वन।
तो हमारा क्या हो जाएगा, माइनस वन से वन, ज़ीरो से टू पाई, ज़ीरो से टू, ठीक है। ये जेड एज it is, इसकी वैल्यू क्या है हमारी, इसकी वैल्यू हमारी आर स्क्वायर, और d x d y d z की जगह हमारा होता है Jacobian d r d theta d z, और जैकोबियन की वैल्यू इस केस में हमारी क्या आई थी, आर आई थी, तो r d r d theta d z, ठीक है। जब हमने कोड, जो हमने सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स लिए थे तो वहाँ पे जो Jacobian d r d theta और डी फाई आया था वो हमारा क्या था, r d r d theta d phi. तो इसकी जगह हम ये पुट कर देंगे, तो हमने ये पुट कर दिया, तो यहाँ पे फिर क्या हो जाएगा हमारा आर की क्यूब हो जाएगा, और आर के रिस्पेक्ट में अगर इंटीग्रेशन करेंगे तो आर की power four by four, limit zero से टू, और ये z as it is d theta d z और ये लिमिट, ठीक है, इक्वल्स टू माइनस वन से वन, ज़ीरो से टू पाई। ये हमारा क्या हो जाएगा उसके बाद जब हम इसके अंदर लिमिट्स पुट करेंगे तो ये तो जेड हमारा यहाँ पे ही रहा, ये लगा लो आप जेड भी बाहर आ गए, जेड बाई फोर लगा लो, इस तरीके से है। इसके अंदर जब लिमिट पुट करेंगे तो हमारा क्या होगा, टू की पावर फोर तक, मतलब टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा हमारा एट और एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पे सिक्सटीन माइनस ज़ीरो, फिर इसको कैंसिल कर देंगे तो फोर हो जाएगा, तो four z d theta d z हो गया हमारा, ओके। उसके बाद डी थीटा, फिर हमारा थीटा के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हो जाएगा, तो वो क्या होगा, डी थीटा का इंटीग्रेशन थीटा, क्योंकि ये कांस्टेंट है उस टाइम पे, तो थीटा और लिमिट ज़ीरो से two pi d z minus one से वन। इसमें लिमिट पुट करेंगे, upper limit minus lower limit, तो क्या हो जाएगा टू पाई, तो four z into two pi eight pi z d z minus one से वन। अब जेड का कर देंगे तो z square by two limit minus one से वन, तो इसमें पुट करेंगे तो क्या आ गया ज़ीरो आ गया, ओके। और डायरेक्ट ज़ीरो भी कर सकते हैं। कैसे, मैंने आपको एक बात और सिखा रखी है कि हमारा यहाँ पे ओड फंक्शन, ओड फंक्शन और लिमिट माइनस ए से ए टाइप की है, तो इसका डायरेक्ट इंटीग्रेशन क्या होगा, ज़ीरो होगा, ठीक है। तो इस तरीके से भी हो सकता है। उसके बाद हमारा एक और क्वेश्चन है जो कि है एग्जाम्पल नंबर सेवन्थ, जो कि इसी तरीके का है, जो कि हमें दे रखा है x square plus y square plus z square less than equal to one, x square plus y square plus z square d x d y d z. साफ साफ पता चल रहा है ये हमारा कौन से वाले क्वेश्चन जिसके अंदर लिमिट में भी x square plus y square plus z square है, क्वेश्चन में भी x square plus y square plus z square है, तो कौन से वाला ये स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स वाला है ना। तो हम इसके अंदर क्या करेंगे, इसको हम स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स के अंदर चेंज कर लेंगे। यहाँ पे आप स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स कर लेना, ओके। तो v equal to x y z x square plus y square plus z square less than equal to one, reason लिख रखा है ना ये, तो ये वैल्यू हमने यहाँ पे लिख दी। Changing to spherical coordinates we have x की value r cos r sine theta cos phi r sine theta sine phi, और हमारा z is equal to r cos theta, हमारा यही था। उसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पे, क्योंकि हमें x square plus y square plus z square type की वैल्यू चाहिएगी, तो अगर आप इन सबको ऐड करेंगे तो आर स्क्वायर मिलेगा। देखो जैसे इसका स्क्वायर करेंगे पहले r square cos square phi sine square theta plus r square sine square phi sine square theta plus r square cos theta और स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो गया। अब इन दोनों के अंदर से हम क्या करेंगे, r square sine square theta को ले लेंगे कॉमन, तो cos square phi plus sine square phi क्या हो जाएगा one plus r square cos square theta, फिर इसमें से आर स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो sine square theta cos square theta क्या हो जाएगा वन, तो क्या बच गया आर स्क्वायर, तो ये इक्वल टू आर स्क्वायर क्या आ गया, ठीक है। X square plus y square plus z square less than equal to one हो गया। तो आर क्योंकि आर रेडियस है तो इसकी वैल्यू वन से छोटी होगी और ज़ीरो से बड़ी, तो आर आ गया ज़ीरो से वन के बीच में। हमने पढ़ा था यहाँ पे कि स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स अगर हमें नॉर्मल कंडीशन में दे रखे हैं तो थीटा हम लेंगे ज़ीरो से पाई और फाई हम लेंगे ज़ीरो से टू पाई, तो ये हमने ले दिया, ठीक है। उसके बाद हमारा जो हमें जैकोबियन है वो भी चेंज करना है, d x d y d z, उसकी जगह हम क्या लिखेंगे, हमने निकाला था आर स्क्वायर साइन थीटा और d r d theta d phi, ठीक है। इस तरीके से हमने निकाला था। ये रहा r square sine theta d r d theta d y और यहाँ पे आर स्क्वायर आ गया, लिमिट पुट कर दी। उसके बाद नॉर्मल इंटीग्रेशन कर देना, या आर की पावर फाइव को साइन थीटा का इंटीग्रेशन कोस थीटा, तो कोस थीटा जीरो से pi minus d phi d r. उसके बाद कोस पाई हमारा माइनस वन होता है, कोस जीरो भी हमारा माइनस वन होता है, तो वहाँ से हमारा सॉरी कोस जीरो हमारा वन होता है, तो माइनस वन माइनस वन तो क्या होगा माइनस ऑफ टू और माइनस माइनस प्लस, तो टू are की पावर फोर और डी फाइव डी आर हो गया। फिर इसका हम करेंगे फाइव के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन, तो डी फाइव का इंटीग्रेशन फाइव हो जाएगा, जीरो से टू पाई लिमिट, इसके अंदर लिमिट पुट कर देंगे, फिर आर का कर देंगे, बिल्कुल ईजी है, फोर पाई बाई फाइव हमारा इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको फोर तक तो क्वेश्चन करवा दिया था एक्सरसाइज के I think. अब जो इससे रिलेटेड क्वेश्चन है वो और देख लेते हैं। आपके तीन तक ही क्वेश्चन हुए थे, जो फोर्थ क्वेश्चन है वो भी आपका आज के टाइप का ही है। देखो क्या है ये वाला क्वेश्चन, जिसमें ये नहीं था जेड इज इक्वल टू, मतलब ये हमें इंटीग्रेशन टाइप की टर्म दे रखी है, हमें कैसे पता चलेगा। देखो एक तो सिलेंडर को से बोल दिया और एक जेड की लिमिट दे रखी है एक तो, और एक सर्कल टाइप की इक्वेशन है, तो हमें पक्का पता है इसमें सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में चेंज करना है। तो लिमिट जीरो से h x square plus y square less than equal to a square दे रखा, r equal to x y z इस तरीके से। तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर पुट कर देंगे एक्स की जगह तो आर कोस थीटा और वाई की जगह पे आर साइन थीटा, मतलब सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स पुट कर दिए, और जेड की जगह जेड। तो आर डैश हमारा किस में आ गया, आर थीटा जेड की फॉर्म में, जहाँ पे आर की वैल्यू क्या होगी, ए से छोटी, और क्योंकि रेडियस है तो ज़ीरो से बड़ी होगी। थीटा हमारा वही हमने ये वैल्यू क्योंकि ये सर्कल टाइप की है ये इक्वेशन ये, तो हमारा जो थीटा होगा वो कंप्लीट होगा तो ज़ीरो से टू पाई होगा। अगर ये कुछ खुद से बोलते कि पॉजिटिव क्वाड्रेंट वगैरह तो हम कुछ और लेते, अदरवाइज पूरा ही एंगल ले लेंगे ज़ीरो से टू पाई। और जेड की वैल्यू उन्होंने खुद से दे रखी है ज़ीरो से एच के बीच, तो ये ले ली हमने।
फिर सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स होते हैं जब उसके अंदर d x d y is equal to Jacobian और d r d theta Jacobian की वैल्यू आर आती है तो ये हम लिख देंगे इस तरीके से। फिर ज़ीरो से एच ये हमारी लिमिट होगी जेड की, फिर थीटा की ज़ीरो से टू पाई ज़ीरो से जेड इंटू ये वैल्यू हमारी आर स्क्वायर आई थी और ये वाली वैल्यू हमारी आर स्क्वायर है और प्लस में जेड स्क्वायर इंटू में d x d y d z की जगह r d r d theta d z हो गया तो ज़ीरो से एच ज़ीरो से टू पाई ज़ीरो से ए मल्टीप्लाई कर देंगे अंदर इसकी भी और इसकी भी जेड आर की मल्टीप्लाई करेंगे तो z r cube plus z cube r d r d theta d z. ठीक है, अब हम करेंगे इसका इंटीग्रेशन नॉर्मल, तो आर के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर देंगे, लिमिट्स पुट कर देंगे, फिर थीटा के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर देंगे, लिमिट्स पुट कर देंगे, उसके बाद जेड के रिस्पेक्ट में करेंगे और लिमिट पुट कर देंगे। बिल्कुल ईजी है, तो आप ये देख लेंगे। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है बिल्कुल सिमिलर टाइप का, यहाँ पे भी एक तो जेड की लिमिट दे रखी है और एक सर्कल टाइप की इक्वेशन है। तो मुझे साफ साफ दिख रहा है कि सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स पुट करने हैं, तो एक्स की जगह आर कोस थीटा, वाई की जगह आर साइन थीटा, आर की वैल्यू हमारे यहाँ जीरो और वन के बीच में होगी और जो हमारा थीटा यहाँ पे भी वही बोल रखा है कंप्लीट, तो जीरो से टू पाई और जेड की वैल्यू टू से थ्री, तो टू से थ्री, जीरो से टू पाई, जीरो से one, z into r square और इसकी जगह क्या आएगा r d r d theta d z. ठीक है, उसके बाद बिल्कुल ईजी इंटीग्रेशन है, तो आप ये कर लेंगे इस तरीके से। उससे नेक्स्ट क्वेश्चन भी बिल्कुल सिमिलर टाइप का है, जहाँ पे हमारी जेड की वैल्यू जीरो और टू के बीच में x square plus y square less than equal to two square लिख दिया तो आर की वैल्यू लेस देन टू आ जाएगी ना, और जीरो से बड़ी थीटा जीरो से टू पाई जीरो से टू डी एक्स डी वाई की जगह वही r d r d theta, तो आप ये कर लेंगे क्वेश्चन इस तरीके से। बिल्कुल ईजी क्वेश्चन था हमारा जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ था। अब हम चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे, जहाँ पे हमारा इस, इसके अंदर भी x square y square z square type की टर्म मिलेगी और यहाँ पे भी देखो जेड स्क्वायर टाइप की टर्म है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में इसमें चेंज कर देंगे, तो एक्स की जगह r sine theta cos phi, y की जगह r sine theta sine phi और जेड की जगह आर कोस थीटा। ये फिर मैंने आपको बता रखा है स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में अगर सिंपल तरीके से हमें दे रखा है तो आर की वैल्यू हम जीरो और ये तो वन के बीच में लेंगे और थीटा जीरो से पाई और फाई जीरो से two pi. D R d theta d z sorry d x d y d z की जगह हम लिखते हैं वहाँ पे Jacobian of d r d theta d phi, और इसके केस में जैकोबियन की वैल्यू आई थी आर स्क्वायर साइन थीटा, तो हमने वो लिख ली। तो ज़ीरो से टू पाई, ज़ीरो से पाई, ज़ीरो से वन, आर स्क्वायर, ये लिमिट लिखी है हमने ये सारी की सारी। उसके बाद जेड स्क्वायर है हमारे पास, तो जेड स्क्वायर की वैल्यू क्या है r square cos square theta. उसके बाद d x d y d z की जगह हम पुट करते हैं r square sine theta d r d theta d phi. ठीक है, अब हम कर देंगे इसकी प्रोडक्ट, तो क्या हो जाएगी आर की power four cos square theta sine theta d r d theta d phi. उसके बाद पहले हम आर के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं इंटीग्रेशन, तो आर की पावर फोर का आर की power five by five zero से one cos square theta sine theta as it is d theta d phi. उसमें लिमिट पुट करेंगे तो one by five minus zero आ जाएगा और वन बाई फाइव बाहर आ गया तो जीरो से टू पाई जीरो से पाई ये टर्म एज इट इज़. उसके बाद हमने क्या किया यहाँ पे, क्योंकि कोस का साथ में ही डेरिवेटिव दे रखा साइन थीटा, तो जब हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो इसकी पावर में ऐड हो जाएगा, तो क्या हुआ, माइनस बाहर आ गया क्योंकि कोस का डेरिवेटिव साइन थीटा होता है ना, तो ये माइनस हमारा क्या आ गया, बाहर आ गया। तो उस तरीके से हमारा क्या हो जाएगा, इसकी पावर थ्री में बाई में थ्री, ज़ीरो से पाई लिमिट ज़ीरो से two pi d phi, minus one by five zero से टू पाई, इसमें लिमिट पुट कर देंगे तो कोस पाई क्या होता है हमारा माइनस वन, तो minus one by three minus cos zero हमारा वन होता है तो वन बाई थ्री, तो minus of two by three into minus of one by five, तो क्या हो जाएगा हमारा टू बाई फिफ्टीन, और जो कि यहाँ पे डी फाई और डी फाई का इंटीग्रेशन फाई, तो ज़ीरो से टू पाई सॉल्व कर लेंगे। ओके, सिमिलर आपका सेकंड क्वेश्चन रहेगा, बिल्कुल सिमिलर, बस यहाँ पे पीछे में जेड स्क्वायर था, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो ये आप कर लेंगे इस तरीके से, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, तो ये आप कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, जो थर्ड क्वेश्चन है वो आपका पहले आ चुका है, मैंने जो पहले क्वेश्चन करवाए हैं तो इसलिए मैंने रिपीट नहीं करवाया है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा x square plus y square plus z square की power m d x d y d z, where V is the interior of the sphere. तो इसमें भी हम क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ पे भी इस तरीके की टर्म है, यहाँ पे भी, तो उसको हम स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में कर देंगे चेंज, तो वैल्यू पुट कर दी हमने स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स की, ये वही आर की वैल्यू ज़ीरो और वन के बीच में, थीटा ज़ीरो और पाई, फाई ज़ीरो से टू पाई, वही वैल्यूज तो हम पुट कर देंगे और सिंपल इंटीग्रेशन कर देंगे इस तरीके से। ओके, जो सेवेंथ क्वेश्चन है ना, जो सेवेंथ क्वेश्चन है आप देखना वहाँ पे सिर्फ एन दे रखा है और आंसर में ये प्रूव करना बोल रखा है, बस यहाँ पे हमारा उसमें एन है, तो आप ये कर लेना सेवेंथ क्वेश्चन भी, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि फिफ्थ है, इस क्वेश्चन में बस ये अलग बात है, इन्होंने ये बोला है कि जो ये इक्वेशन तो देखो यहाँ पे लिमिट में भी इस तरीके की term x square y square z square और यहाँ पे भी लगाने तो हमें स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स ही हैं, लेकिन क्या बोल रखा है पॉजिटिव ऑक्टेंट, और पॉजिटिव ऑक्टेंट में हम थीटा और फाई क्या लेते हैं ज़ीरो से पाई बाई टू के बीच में, बाकी हमारा कुछ अलग नहीं है इसमें। D x d y d z की जगह r square sine theta d r d theta d phi हो जाएगा, ज़ीरो से टू पाई, ज़ीरो से टू पाई, ज़ीरो से one. D x d y d z की जगह r square sine theta d r d theta d phi minus one minus इसकी जगह आर स्क्वायर, तो इसका हम इंटीग्रेशन सॉल्व कर देंगे r square upon under root of one minus r square sine theta d r d theta d phi, ठीक है। तो उसके बाद आर स्क्वायर की जगह हमने इसके अंदर टी पुट किया है, तो आर के वैल्यू अंडर रूट टी आ गई, डी आर हमारा आ गया one by two root t d t, r zero है तो हमारा टी भी ज़ीरो होगा, आर वन है तो टी भी वन होगा, लिमिट ज़ीरो से वन रही, टी हो गया ऊपर चली जाएगी तो वन माइनस टी की power minus one by two, हमारे डी आर की जगह क्या आ गया one by two root t, two root t, root t ऊपर चला गया तो टी की minus one by two d t, फिर ये क्या हो जाएगा डी थीटा और डी फाई और एक ये साइन थीटा था वो भी हमने लिख दिया, ठीक है। तो ये हमारा वन बाई टू कॉन्स्टेंट था वो बाहर आ गया, इसकी पावर वन है इसकी माइनस वन है तो one minus one by two that is one by two, one minus t minus one by two d t, ये बन गया हमारा बीटा फंक्शन। बीटा फंक्शन किस तरीके से होता है, इनके अंदर वन ऐड करके दो beta of three by two और वन बाई टू और बाकी टर्म एज it is.
ठीक है, उसके बाद beta three by two one by two क्या होगा? हमारा gamma of three by देखो बीटा एम एन किसके इक्वल होता था? Gamma m gamma n upon gamma m plus n. ये मैंने आपको सेकंड चैप्टर में बहुत अच्छे से कराया था तो gamma m that is gamma three by two gamma one by two gamma of two gamma of three by two किस तरीके से होगा? Three by two minus one gamma of three by two minus one that is one by two gamma one by two ये भी गामा वन बाई टू और टू फैक्टोरियल ये हमारा गामा टू क्या होगा? Two minus one factorial that is one factorial तो one by two gamma of one by two into gamma of one by two gamma of one by two का square gamma of one by two की वैल्यू होती है under root pi under root pi का स्क्वायर पाई तो पाई बाई टू आ गया यहाँ पे। इसकी वैल्यू ये sine theta d theta d phi होगा नॉर्मल इंटीग्रेशन सॉल्व कर देंगे, आगे हो जाएगा। ओके उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स जिसके अंदर हमें ये दे रखा है a x plus b y plus c z d x d y d z over the ellipsoid x square upon a square y square upon b square plus z square upon c square less than equal to one ठीक है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको ब्रेक कर लेंगे I one plus I two plus I three के लिए। ठीक है तो यहाँ पे हमारा क्या होगा, पहले हम अगर I one के लिए लिमिट्स निकालें, जैसे बिल्कुल I one I one के लिए मैं निकाल रही हूँ, ठीक है तो यहाँ पे मेरा एक्स है। ठीक है? तो हम पहले जेड के लिए लिमिट निकालेंगे, फिर वाई के लिए और लास्ट में एक्स के लिए निकालेंगे। ठीक है? तो अगर मेरा यहाँ पे जेड है तो आ, मैं जेड की वैल्यू किस तरीके से निकालती हूँ? जैसे z square upon c square है वो लेस देन इक्वल टू हो गया one minus x square upon a square minus y square upon b square मतलब ये उधर चला गया बस। और फिर उसकी मल्टीप्लाई सी से भी हो सी स्क्वायर से भी तो हो जाएगी तो ये हो गया। जेड की लिमिट क्या आ गई? इन दोनों के बीच में। Y कैसे निकालेंगे जब हम z वाले टर्म को ज़ीरो रख देंगे तो one minus x square upon a square हो जाएगा और फिर बी स्क्वायर भी उधर चला जाएगा तो y की लिमिट इस तरीके से आ जाएगा और फिर x आ जाएगा। ठीक है? तो हमारी ये टर्म इस तरीके की बन गई I one minus ए से ए ये टर्म ये term a x d x d y d z. अब देखो हमारी लिमिट है माइनस ए से ए टाइप की, फ़ंक्शन है हमारा ओड। जब हमारी माइनस ए से ए टाइप की लिमिट और फ़ंक्शन ओड हो तो आंसर क्या होता है? ज़ीरो। सिमिलरली जब आप आई टू के लिए करेंगे और I three के लिए करेंगे तो वो भी हमारा ज़ीरो आएगा। तो टोटल आंसर क्या होगा? Zero plus zero plus zero that is zero. ठीक है, उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जिसके अंदर हमें ये दे रखा है x square plus z z square d x d y d z, जहाँ पे डी हमारा ये दे रखा है less than equal to one. ठीक है, डी हमारा रीजन है x square upon a square y square upon b square z square upon c square less than equal to one. जैसे थ्री पॉइंट वन कराई थी मैंने आपको, तब भी मैंने क्या किया था, जो हमारी ये इलिप्सॉइड वगैरह की इक्वेशन थी ना, उसको मैंने क्या किया था, उसको मैंने सर्कल की इक्वेशन में चेंज कर दिया। सिमिलर हम यहाँ पे भी क्या करेंगे, एक्स बाई ए को you put कर देंगे, वाई बाई बी को वी और जेड बाई सी को डब्ल्यू पुट कर देंगे। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई ए यू, वाई की वैल्यू बी वी, जेड की वैल्यू सी डब्ल्यू।
तो डी एक्स क्या आ गया? A D U D Y क्या आ गया? बी डी वी जेड आ गया सी डी डब्ल्यू तो ये हमारे क्या हो गया? U square plus V square plus C square less than equal to one यहाँ पे हम वैल्यू पुट करेंगे एक्स की जगह तो A square U square Z C square W square into में D X D Y D Z D X की वैल्यू है A D U B D V और C W C D W तो A B C D U D V D W आ गया। अब ध्यान से अगर हम देखें तो लिमिट भी U square plus V square plus W square type की और यहाँ पे भी U square W square type की टर्म है तो इसको हम क्या कर देंगे स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में चेंज कर देंगे यू वी डब्ल्यू की जगह ये स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स पुट कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे कोई ऑक्टेंट वगैरह की बात नहीं है तो लिमिट हमें नॉर्मल लेंगे आर की वैल्यू ज़ीरो और वन के बीच में थीटा ज़ीरो और पाई और फाइव ज़ीरो और टू पाई के बीच में लेंगे। ठीक है, और नॉर्मल क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे इस तरीके से। ओके, जो जब ये क्वेश्चन है ना, ये मैंने आपको फिफ्थ का फ़र्स्ट और सेकंड पार्ट करवाया था ना, उसके अंदर ये तो फ़र्स्ट पार्ट में सॉल्व किया, ये सेकंड पार्ट में, जो कि हमारे ये आंसर आया हुआ है तो वो आपको इसी तरीके से सॉल्व करना है, ठीक। उसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन जो कि बिल्कुल सिमिलर टाइप का, जैसे अभी किया, इसमें भी एक्स बाई ए को यू वाई बाई बी को वी और जेड बाई सी को डब्ल्यू पुट कर देंगे। फिर यहाँ पे भी स्फेरिकल वाली टर्म बन गई, यहाँ पे भी U square V square W square बन गया, तो यू वी डब्ल्यू को स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स के फॉर्म में चेंज कर देंगे और हमारा इस तरीके से ये क्वेश्चन हो जाएगा solve. Okay, thank you guys for watching my video. Please do like and subscribe to my channel. जो हमारी नेक्स्ट लेक्चर रहेगा वो रहेगा थ्री पॉइंट थ्री पे। Okay, thank you so much.